स्वाइल यानि मिट्टी स्वाइल हमारे जीवन के बहुत ही मैत वह पूर्ण पार्ट है स्वाइल एक प्लांट को ग्रो करने में बहुत ही सायता करता है और यह प्लांट को पकड़ता है और उसको वाटर और नूट्रियंट सप्लाई करता है So, soil agriculture के लिए बहुत ही important है और agriculture से हमें food, clothes और shelter मिलता है So, soil हमारे life का बहुत ही important part है So, चलिए अब जानते हैं soil formation Soil formation जब rocks छोटे-छोटे टुकरों में बढ़ जाता है Weather के कारण, temperature के कारण और wind, हवा, सूर्य की रोशनी के वज़े से वो छोटे-छोटे टुकरों में बढ़ जाते है So, तब soil form होता है So, इसी को इंगलिश में बोलते है A soil is formed by changing of rocks into smaller pieces by temperature, wind, sunlight, rain, etc So, चलिए आप जानते हैं soil profile Soil profile इसके लिए हमें एक experiment करना होगा और उसके बाद हम observe करेंगे सबसे पहले आपको चाहिए एक glass जिसमें one third पानी भरा हो और उसके बाद soil डालेंगे और 15-20 मिनट तक उसको बिना हिले छोड़ देंगे और फिर आप देखेंगे जो soil है वो अलग-अलग layers में बट गया है So, सबसे पहला layer होगा humus जिसे हम dead plants या animals भी कहते हैं फिर उसके नीचे water होगा फिर उसके नीचे clay और फिर उसके नीचे sand और फिर उसके नीचे gravel या kankar So, यह soil profile है So, चलिए layers of soil जानते है layers of soil चार होते है A horizon, B horizon, C horizon और bedrock So, A horizon, A horizon बहुत ही मुलायम होता है और इसमें humus और fertility बहुत ही ज्यादा होती है और फिर आता है horizon B horizon B horizon A से थोड़ा सा hard होता है और इसमें humus की मातरा कम होती है So, इसके बाद आता है horizon C horizon C में छोटे मोटे कंकर आने लगते हैं और इसमें humus की मातरा एकदम कम हो जाती है और फिर आता है bedrock Bedrock के तो नाम ही से पत्थर चल जा रहा है कि पत्थर का बिस्तर पत्थर का बिस्तर मतलब एकदम hard और इसमें बहुत बड़े बड़े पत्थर आने लगते हैं और humus नहीं होता है इसमें soil types, एक soil एक rock पर depend करता है जिससे वो form हुआ है, so there are three types of soil, loamy soil, sandy soil and clay soil sandy soil, sandy soil का particle बहुत ही बड़ा होता है और इन particles के बीच में बहुत ज्यादा gap होता है जिसमें air fill होता है और अगर हम इसमें water डालें तो वो बहुत ही जल्दी drain हो जाएगा और sandy soil का particle सबसे बड़ा होता है और इसमें humus थोड़ा सा ही पाया जाता है और इस soil में cactus, bubble, kicker जैसे पौधे पाये जाते हैं clay soil, clay soil का particle बहुत ही छोटा होता है और इन particles के बीच में बहुत ही कम gap होता है और ये tightly packed होते हैं और clay soil में water holding capacity बहुत ही ज्यादा होता है और अगर इसमें पानी चला जाए तो इसका वजन बहुत ही ज्यादा हो जाता है clay soil में wheat, rice जैसे पौधे पाये जाते हैं Lomi soil, Lomi soil agriculture के लिए सबसे अच्छा soil माना जरता है इसमें humus और fertility बहुत ही ज्यादा होती है तो Lomi soil का particle sand से कम और clay से ज्यादा बड़ा होता है और Lomi soil clay और sandy और silt का mixture होता है silt river के किनारे पाये जाता है और Lomi soil का water holding capacity बहुत ही अच्छा होता है और Lomi soil में orange mango जैसे fruits के पौधे आते हैं percolation of water means absorption of water सो इसको समझने के लिए हमारे पास एक experiment है और उसके बाद हम absorb करेंगे सो इसके लिए हमें एक मिटी का जमीन चाहिए और सिमेंट का जमीन सो फिर उस पे 200 ml पानी उस पे गिराएंगे सो फिर देखेंगे कि कितना time में वो absorb होता है सो मान लिजिए कि मिटी वाला जमीन 20 मिनट में सोख लिया और सिमेंट वाला जमीन 50 मिनट में सोख लिया सो परकुलेशन रेट का एक फॉर्मूला होता है परकुलेशन रेट इस उगल तो अमाउंट वाटर बाई परकुलेशन टाइम सो परकुलेशन रेट हम अब मिटी के जमीन का निकालते हैं सो परकुलेशन रेट इस उगल तो अमाउंट ओड़ जहिए 200 O जमार तीचिन मिटी के जमीन का है उब निकालते हैं सीमेंट के जमीन का परकुलेशन रेट सो परकुलेशन रेट rate is equal to 200 ml by 50 minutes so 50 minutes and 200 ml has crossed in four times so four milliliter per second is the percolation rate of the cemented plane so mitti के जमीन का percolation rate cemented जमीन के मुकाबले बहुत ही ज्यादा है so if you like this video like it and don't forget to subscribe my channel if you have any doubts comment in the comment box thanks for watching